हेलो बच्चों, कैसे हो, क्या हाल चाल? I hope अच्छे होंगे। तो एक बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज मैं बताता हूं। अगर आप यूट्यूब के ऊपर कंटेंट कंज्यूम करते हैं काफ़ी ज़्यादा मात्रा के अंदर एंड ऑब्वियसली NEET एस्पिरेंट्स हो, तो कहीं ना कहीं NEET से रिलेटेड कंटेंट तो यूट्यूब के ऊपर आता रहता होगा आपके कानों, आपके आंखों के सामने, राइट? सो आपने नोटिस किया कि कल, कल के दिन जितने भी इंडिया के बड़े-बड़े NEET के रिस्पेक्ट में जो एजुकेशनल चैनल्स हैं वो न्यूज चैनल्स बन गए थे, और वहां पर जो बड़े-बड़े टीचर्स पढ़ाते हैं वो एक दिन के लिए न्यूज एंकर्स बन गए थे, और उन्होंने अपनी अपनी तरफ से कयास लगाना स्टार्ट कर दिया था, दावे करना स्टार्ट कर दिया था कि आखिर में NEET का एग्जाम कब होने वाला है। I am sure आप लोगों ने नोटिस किया होगा, जिस जिसने नोटिस किया है वो कमेंट्स के अंदर जरूर बताना। अच्छा, कोई बच्चा बहुत ही गहराई तक नोटिस कर सकता है तो उसने ये नोटिस किया होगा कि इस आड़ में उन्होंने अपने कोर्सेज बेचे होंगे। <laughs> तो ये सब कुछ आप देख चुके हो, इनका कोई बेनिफिट नहीं है, मतलब स्टूडेंट की लाइफ के अंदर इन सब चीजों से कुछ होता नहीं है, मतलब कोई फायदा नहीं मिलता। हाँ, कुछ स्टूडेंट वगैरह ठीक है इन्फ्लुएंस में आके इनके कोर्सेज वगैरह जरूर खरीद लेते हैं, ये एक बेनिफिट हो जाता है इनको, राइट। सो ये इस तरीके के वीडियोस बनाते रहेंगे समय समय पर, राइट। खैर, मैं आपका ध्यान खींचना चाहता हूं, इसके पीछे कुछ काम की बात छुपी हुई है, उस बात की तरफ मैं आप लोगों का ध्यान दिलाना चाहता हूं। देखो, अगर अभी तक भी आप लोगों का बहुत सारा सिलेबस कवर नहीं हुआ है और अगर अभी तक भी आपको लगता है कि यार आ, मतलब मॉक टेस्ट देने के अंदर से हिम्मत ही नहीं आती, कॉन्फिडेंस ही नहीं आता, लगता है कि यार कुछ पढ़ा ही नहीं है तो क्या ही का टेस्ट देंगे, और अगर दे भी आते हो गलती से तो इतने बेकार नंबर आते हैं कि आपको शर्म सी आने लगती है। तो डेफिनेटली या तो आप खुद मान चुके होंगे या फिर आपको कोई बोलता होगा कि यार आप एवरेज या बिलो एवरेज कैटेगरी के स्टूडेंट हो, आपका NEET के अंदर सिलेक्शन नहीं होने वाला। और आप इस उम्मीद के अंदर, इस आशा के अंदर इधर उधर भटकते रहते हो कि यार कहीं कोई ऐसा मिलेगा हमें टीचर जो कि कुछ चमत्कार करेगा और कुछ शॉर्ट ट्रिक बता देगा, कुछ शॉर्ट मेथड बता देगा और अल्टीमेटली हम लोग NEET के अंदर चमत्कारी तरीके से अच्छा स्कोर कर लेंगे, और इसमें काफी ज्यादा टाइम भी वेस्ट हो जाता है, राइट। सो अगर आप एवरेज या बिलो एवरेज कैटेगरी के अंदर आते हो तो आप लोगों को अभी जो रिमेनिंग टाइम है, अब यहां पर यह फर्क नहीं पड़ता कि कितना टाइम बचा है, क्योंकि मैं जो आपसे बात करने वाला हूं ना उस पर फर्क ही नहीं पड़ता इस बात का कि टाइम कितना बचा हुआ है। मैं यहां पर उससे भी गहराई की कोई चीज आप लोगों के साथ में शेयर करना चाहता हूं। एक्चुअल में जब भी आप किसी एग्जाम की तैयारी करते हो या फॉर that matter किसी भी टारगेट को अचीव करने की कोशिश करते हो ना, तो उस प्रोसेस के अंदर आप कुछ पावर्स एक्वायर करते हो और वो पावर्स जो है ना वो आपको टारगेट को अचीव करने के अंदर मदद करती है। ध्यान से सुनना मेरी बात।
अब इन पावर्स की क्या है, हायरार्की है। मतलब आप डायरेक्ट जो लास्ट वाली सबसे पावरफुल चीज है उसको हासिल नहीं कर सकते, तुम्हें स्टेप बाय स्टेप बढ़ना होगा। और इन स्टेप्स में जो सबसे पहला स्टेप है, जो सबसे पहली पावर आपको एक्वायर करनी है, वो है Power of Consistency. मैं बहुत ज्यादा जोर डालता हूं इस चीज के ऊपर। फर्क नहीं पड़ता आपके पास में तीन महीने हैं या फिर सिर्फ एक महीना है, जितना भी समय है आपको कंसिस्टेंट रहना है। And with the power of consistency आपका कॉन्फिडेंस जो है वो धीरे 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 इंक्रीज होने लगेगा। With power of Consistency आपका जो सिलेबस है, जो कि अभी आपको पहाड़ जैसा नजर आता है, वो धीरे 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 आपको छोटा नजर आने लगेगा और अल्टीमेटली आपको लगने लगेगा कि हाँ यार, एग्जाम से पहले मैं सिलेबस तो कंप्लीट कर सकता हूं at least. And with the power of consistency आप दूसरी पावर को अचीव करने के लायक बन जाओगे, and that is power of practice. जब आप कंसिस्टेंटली अपने टारगेट को अचीव करने के लिए वर्क करोगे ना, और कई बार आपको निराशा होगी, कई बार आपको लगेगा कि यार कुछ भी नहीं हो रहा, बट बहुत कम टाइम भी अगर आपके साथ में ऐसा होता है कि आपके अंदर एक पॉजिटिव, एक पॉजिटिव स्पार्क जनरेट होता है कि यार चलो कुछ तो किया मैंने, कुछ तो हो रहा है, कंसिस्टेंट रहने का कुछ तो फायदा मिल रहा है, और ऑब्वियसली आपका कॉन्फिडेंस मीनवाइल इंक्रीज हो ही रहा है, तो फिर आएगा समय किस चीज का, Power of Practice का। फिर आप लोगों के अंदर से प्रैक्टिस करने की इच्छाएं जगेंगी। मतलब मैं देखता हूं बच्चे मुझसे ये पूछते हैं कि सर प्रैक्टिस कैसे करें, कहां से करें, लेकिन बेसिक प्रॉब्लम ये नहीं है कि प्रैक्टिस कैसे करें, कहां से करें। बेसिक प्रॉब्लम ये है कि अंदर से प्रैक्टिस करने की इच्छा आती नहीं है, और वो इच्छा जबरदस्ती भी नहीं लाई जा सकती। वो इच्छा केवल और केवल तब आएगी जब आप किसी चीज को समझने का कंसिस्टेंट प्रयास कर रहे हो। फिर धीरे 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 आपको लगेगा कि हाँ यार अब थोड़ा बहुत मुझे समझ में आने लगा है, तो मुझे थोड़ी सी प्रैक्टिस भी करना स्टार्ट कर देना चाहिए। मतलब प्रैक्टिस आप साथ में भी कर रहे होते हो। Power of Practice का मतलब यह है कि फिर आप विथ कॉन्फिडेंस प्रैक्टिस करना स्टार्ट करते हो। फिर आप पूछते नहीं हो किसी से, फिर आपका सवाल बदल जाता है। फिर आप ये नहीं पूछते कि सर मिनिमम कितने सवाल करें, फिर आप खुद ढूंढ ढूंढ के सवाल करने लगते हो उस पर्टिकुलर टॉपिक के ऊपर। और फिर जैसे ही आप Power of Practice को एक्वायर कर लेते हो, then you achieve and you become eligible for power of revision. Revision में अपने आप में बहुत बड़ी पावर है। जब आप किसी चीज को समझ रहे हो, आपको अंदर से सवाल करने का मन कर रहा है, सवाल आपके कुछ गलत हो रहे हैं, बहुत सारे सही भी हो रहे हैं, ठीक है ना, तो फिर आपको धीरे-धीरे अंदर से रिवाइज करने की इच्छाएं जो हैं वो जागने लगेंगी। आपको पता पड़ जाने लगेगा कि यार मेरे से ये जो पर्टिकुलर डोमेन है ना, या ये जो पर्टिकुलर टॉपिक है, इसके सवाल बार-बार गलत हो रहे हैं, मिसिंग लिंक्स है, तो आप जाके अपने आप ही रिवाइज करने लगोगे। फिर आपको स्ट्रेटेजी की जरूरत नहीं पड़नी पड़ेगी कि कितने दिनों बाद में रिवाइज करना चाहिए, कितनी बार रिवाइज करना चाहिए। नहीं नहीं नहीं, ये सब कुछ अंदर से हो।
तो जी ये जो तीन स्टेप्स मैंने बताए ना, ये बहुत ही सहज है, मतलब ये हर किसी के अंदर मौजूद है, इनको बस टैप करने की ज़रूरत है। और इसीलिए मैं नॉर्मली जब भी बच्चों से बात करता हूँ ऐसे टॉपिक्स के ऊपर तो मैं कोई इंस्ट्रक्शन नहीं देता, क्योंकि इंस्ट्रक्शन देने का मतलब ये है कि उनके अंदर जो पोटेंशियल है उसको छेड़ रहे हो तुम, वो फिर आपके इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करने की कोशिश करेंगे और अल्टीमेटली नहीं फॉलो कर पाएंगे तो और ज़्यादा डिप्रेस, और ज़्यादा परेशान हो जाएंगे, और ज़्यादा चिंतित हो जाएंगे। तो यहाँ पर मेरा काम आप लोगों को इंस्ट्रक्शंस प्रोवाइड करवाना नहीं है, मेरा काम आपको एक प्रोसेस बताना है जो कि तुम्हारे लिए भी वर्क करती है, मेरे लिए भी वर्क करती है, हर किसी के लिए वर्क करती है। और उस प्रोसेस के तीन स्टेप्स मैंने आप लोगों के साथ में शेयर किए हैं और आगे के स्टेप्स भी हैं, बट फिलहाल आप लोगों को इन तीन स्टेप्स के ऊपर ही ध्यान देना है और आपको वर्क करना है अपने पहले स्टेप के ऊपर। पता है सबसे बड़ी खूबी मेरे इस पर्टिकुलर मेथड की यही है कि आपको सिर्फ पहले स्टेप के ऊपर काम करना है, जो आगे के स्टेप्स है ना वो अपने आप आप लोगों के बनने लगेंगे। सिर्फ आपको Consistency के ऊपर काम करना है, power of practice, power of revision और जो हायर पावर्स हैं वो आप अपने आप अचीव करते चले जाओगे। और ध्यान रखना बेटा, इस पर्टिकुलर स्ट्रेटजी, इस पर्टिकुलर मेथड के अंदर कहीं भी टाइम जो है वो फैक्टर नहीं है। ऑब्वियसली आपके पास में अभी ample of ample amount of time है, इसलिए मैं बोल रहा हूं, बट ठीक है, बहुत कम समय होता तो शायद मैं बोलता कि time is a factor, but अभी आपके पास में काफी समय है। अगेन मैं ये नहीं बोल रहा NEET का एग्जाम कब होने वाला है, क्या होने वाला है, ये सब बकवास मैं नहीं करूंगा, ठीक है ना, कभी नहीं करूंगा। सो I hope आप लोगों को मेरा मैसेज लाउड एंड क्लियर समझ में आ गया होगा। अगर आपको वीडियो बेनिफिशियल लगा है तो आप कमेंट्स के अंदर मुझे ज़रूर बताएं, आपकी कोई भी प्रॉब्लम है वो भी आप मेरे साथ में शेयर कर सकते हैं। और डेफिनेटली, अ, कोशिश करें इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों तक पहुंचाने की, क्योंकि, अ, जो यूट्यूब के ऊपर शोर मचा हुआ है ना, उसमें कहीं ना कहीं एक्चुअल में बच्चों को इस तरीके के वीडियोस की ज़रूरत है जो कि उन तक अगर पहुंचने लगेंगे तो वो शायद अपने टेंशन से, अपने डिप्रेशन से, अपनी एंग्जाइटी से बाहर आ पाएंगे। एक, अ, क्लियर, एक सहज, एक आसानी से चलने लायक पाथ उन्हें दिखाई देगा एंड ऑब्वियसली अगर वो चलने लगेंगे तो फिर उनको फ़ायदा भी नज़र आने लगेगा। सो आप इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ में, और अगर आपको वीडियो पसंद आया तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा संख्या के अंदर लाइक भी करें। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो के अंदर। बाय।